एक सिरेयल किलर अलग-अलग फैमिलीज के मदर के साथ अफेर करगर उन्हें टार्रगेट करता है। ऐसे एक फैमिली को उसने टार्रगेट किया पर हमारे में कैरेक्टर कोउस कर शक्ड चला जाता है। अब आगे क्या होगा या हम आज क्या हमारी मुजी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी तरीके एक्स्पनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारा मेन क्यारेक्टर डेविड को देख सकते हैं सुबा उने पर लोग जिस तरीके से सब नॉर्मल सी चीजे करते हैं यही सब डेविड नहीं की पर आज बाहर जाने के लिए रेडी हो रहा था घर में एक फैमिली के साथ उसके हम फोटोस देखते हैं पर जब वो घर से निकला तब हम घर में सब के डेट बॉडिस देखते हैं डेविड एक सीरेल की लरे इस फैमिली की मदर के साथ उसने शादी की थी और अब बहुत दिनों बाद उन्हें मार कर वो चला किया पुलिस इन्वेस्टेशन की जाती है पुलिस इमें पता चलता है कि डेविड ने बहुत बार किया हुआ है उनके पास डेविड की कोई भी आइडेंटीटी नहीं डेविड की चो फोटोस थी वो भी अपने साथ लेकर गया वो हमेशा कैश पेयमेंट करता है तो इसकी आइडेंटीटी पाने का उनके पास कोई भी वे नहीं था अब कुछ दिन बीच जाते हैं और सुपर शॉप में डेविड सुजैन से मिलता है सुजैन का बेटा शौन कुछ लेने की जित कर रहा था पर डेविड है देखकर कहता है कि तुम्हें अपनी मदर के सुननी चाहिए अगर तुम लाइफ में लड़कियों की सुनोगे तो लाइफ में तुम्हारा बहुत बेनिफिट होगा डेविड के बाद सुजैन को बहुत ही अच्छी लगी इसके बाद पार्किंग लॉट में सुजैन ने डेविड को पीजा के लिए पूछ लिया इसके बाद सिक्स मन्स गुजर गए थे और सिक्स मन्स में डेविड और सुजैन एक दूसरे के करीब आ गए अब इन्होंने शादी करने का भी डिसाइड कर लिया था सुजैन के दो चोटे बच्चे और एक बड़ा बेटा माइकल है माइकल अपने स्कूल में बहुत ही जादा ट्रबल क्रेट करता था तो इस वज़े से उसे मिलिटरी स्कूल में भीज दिया था अब वो अपनी होलिडेस के लिए वापस आया माइकल की बच्पन की गल्फरेंड थी जिसका नाम था केली युसे देखकर बहुत ही खुश थी माइकल ने उसे बुचा कि डेविड कैसा है वो अब तक डेविड से मिला नहीं था केली ने कहा कि वो ठीक टा किया माइकल के बैक यार्ड में आने के बाद उसके लिए एक बड़ी सी पार्टी उसकी मदर ने रखी हुई थी वो अपनी मदर से थोड़ा सा नाराज है क्योंकि मदर बहुत ही जल्दी मुवान करके माइकल डेविड से भी मिलता है पर जादा उससे कुछ भी बात नहीं करता सुजैन अपनी शादी को लेकर बहुत कुछ दिये वो अपने फ्रेंड से बुछती है क्या मैं जल्बाजी तो नहीं कर रही फ्रेंड से गा तुमें एक दुसरे से बहुत प्यार करते हो इसमें कोई भी जल्बाजी नहीं सुजैन की फ्रेंड जैकी रियल स्टेट में काम कर दी थी डेविड के पास आजकल जॉब नहीं तो यह जॉब उसे उदे देती है पार्टी में डेविड ने माइकल से खा कि मेरे साथ बेस्मेंट में चलो वो माइकल के साथ अच्छी रिलेशनशिप चाहता है उसने माइकल से कहा कि तुम भी फैमिली के लिए ज़रा एफर्स लेना और मैं तुम्हें मिलिटर स्कूल फिर से नहीं भेजूँगा रात में सुजैन माइकल से मिलने के लिए आई उसे कहती है कि डेविड सर्चूश में बहुत ही अच्छा है माइकल कहता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी गडबर नहीं करूँगा ये सब वो अपनी मदर पर गुस्सा होकर ही कह रहा था डेविड ने सुजैन को समझाया कि मैं उसे और एक चांस देना चाहिए अगली दिन डेविड फिर माइकल की स्कूल में जाता है माइकल ने पहले वहाँ पर जगड़े किये थे इस वज़े सो बैंड था पर डेविड ने उसकी टीचर से बात करकर उसे फिर से उसमें एडमिशन दे दिया माइकल गए बात बहुत ये अच्छी लगी इस सब डेविड ने देखा और सुजैन से बात करता है कहता है कि इस सब इनका करना ठीक है ये एज इन सब के लिए सही नहीं होती सुजैन ने कहा कि तुमें भी जरा मॉडर्ण बनना चाहिए इस तरीके से तुम नहीं सोच सकते टीनर करते हैं बातों बातों में माइकल को बता चला कि डेविड के फैमिली का एक्सिडन्ट हो गया था इसी वज़े से उसके लिए फैमिली बहुत इंपोर्टन्ट है सुजैन कहती कि हमारा फैमिली एक्स्पिरियंस अच्छा नहीं था वो माइकल के फादर के बारे में बात कर रही थी पर माइकल कहता है सिर्फ फादर की इसमें गलती नहीं थी यहीं बात करते करते माइकल के फादर यहाँ पर आ गए वो वीकेंड के लिए सब बच्चों को लेकर जा रहे थे माइकल की अपनी फादर से नहीं बनती तो बाहर भी नहीं जाता सुबह सुजैन से मिलने के लिए उसकी नेवर आई हुई थी नेवर ने कहा कि मैंने डेविड जैसे आदमी की फोटो ये टीवी पर देखे पुलिस उसके वारे में बात कर रही थी पुलिस ने डेविड की स्केज बनवाई थी और इस सीरेल किलर से दूर रहने के लिए कहा हुआ था ये सब बात सुनके सुजैन को बहुत ही हसी आई और अपनी नेवर को सीरेसली नहीं लेती हसकर ये बात उसने डेविड से भी कही ये सारी चीज़े माइकल सुन रहा था आज काम पर जाते वक्त डेविड इस नेवर को देख कर जाता है डेविड ने माइकल को आज लंज के लिए बुला है उससे कहता है तुमारी मदर से में शादी करने वाला हो तो क्या तुम मेरे बेस्ट मैन बनो के तुमारे मदर को बहुत अच्छा लगेगा माइकल भी इसके लिए मान जाता है डेविड ने कहा कि मेरी बेटी अगर जिंदा होती तो आज 11 साल की हो जाती अपनी बेटी का नाम उसने लिसा बता है पर प्रिवेसली माइकल को उसने मिशेल बोला था माइकल कोई बात अजिब लगी पर डेविड करता है उसका नाम लिसा मिशेल था एक दिन नेवर के डोर बर नौक आई वो देखने के लिए गई तो बहाँ पर कोई भी नहीं था गर में आने के बाद उसकी बिली चिलाने लग गई थी उससे देखने के लिए गई तो उसके पीछे माइकल था माइकल उसे बेस्मेंट के स्टेज से नीचे किरा कर मार डालता है एक दिन माइकल और केली रूम में थे यह दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब ही डेविड बाहर से देख रहा था केली को इस बात से बहुत ही अनकमफ़टेबल लगा और वो घर पर चली जाती है माइकल डेविड से बुछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे थे डेविड ने कहा कि मैं अभी अभी घर पर आया और मेरी रूम में जा रहा था डेविड और सुजान माइकल से गयते है तुम्हें केली की इतनी जादा पास नहीं जाना चाहिए लोग उसके बारे में गलत समझेंगे माइकल डेविड से गयता है तुम्हें भी मेरी मदर के साथ नहीं रहना चाहिए था इनकी आगे बात हो पाती तो ये Michael के father बहुत ही गुसा होकर घर में आये वो डेविड को धमगाते हैं कभी भी मेरे बेटे को हाथ मत लगाना डेविड ने Sean को previously hurt किया था इस वज़े से Michael के father बहुत ही ज़ादा गुसा थे वो भारने वाले थे पर Michael उने रोक लेता है बाहराने के बाद माइकल के फादर ने उसे पूचा, तुम उसे बात क्यों नहीं करें, मैं तुम्हारे साथ भी टाइम स्पेंट करना चाहता हूँ, माइकल भी इसके लिए हा कहता है, सुजन को बता ही नहीं था कि डेविड ने शौन को हाथ लगाया, ये दोनों फिर शौन क ये एक फ्रेंड जिसका नामे जैकी उसके साथ रियल इस्टेट के आफिस में काम कर रहा था, जैके नहीं उसे का, तुम्हें सैलरी देने के लिए हमें तुम्हारी आइडेंटिफिकेशन लगेगी, इस सब कुछ तुम सब्मीट कर देना, डेविड ए चीज कभी भी नहीं से माफी मांगी, फादर डेविड से गयत है, मैंने तुम्हारे बारे में इन्फॉर्मेशन निकल वाए, तुम्ही स्कूल में जाते थे, वहाँ पर तुम्हारे नाम का कोई भी नहीं था, ये सब सुनने के बाद डेविड डारेक्ली उन पर हमला कर देता है, उन्हें मार कर डेविड ने उसे बेस्मेंट में छिपा दिया, सुजन ने डेविड को कॉल लगया और कहा कि माइकल के फादर मिलने के लिए आने वाले है, डेविड ने कहा कि वो आये ही नहीं, माइकल फादर को कॉल करने की कुशिश करता है, पर डेविड ने जल्दी से मोबाइल ले ल मेरी खुशी में ही तुम सब लोग खुश रहो जैकी अब तक इस बात को जाने देने के लिए रेडिय नहीं थी वो और भी इन्वेस्टिकेशन करने का डिसाइड करती है आज माइकल और सुजेन को लगता है कि माइकल के फादर आये ही नहीं सुजेन ने आकर माइकल से बात कि कहा कि तुम्हारे फादर हमेशा ऐसे ही करते है पर डेविड ऐसा नहीं है वो इस फैमिली को फिर से एक दिखना चाहता है तुम्हें भी इसके लिए एफर्स करने चाहिए माइकल कहता है कि मैं समझ सकता हूँ डेविड ने माइकल के फादर के फोन से उसे मैसेज कर दिया था कि उबीजी है और आज आ नहीं सकते है थोड़े दिनों में पुलिस को पता चल गया कि नेवर की डेथ हो कही है उन्हें लगा था कि स्टेर से नीचे गिर कर उनकी डेथ हो कही इसके बारे में डेविड जब किसे से बात कर रहा था तो माइकल ने सुन लिया माइकल रियलाइस करता है कि डेविड को सिर्फ पता चला कि उसकी नेवर की डेथ हुई है पर यह नहीं पता चला था इस टेर से नीचे गिर कर हुई ये बात उसे कैसे पता थी उस पर शक करने लगता है इस सारी बात उसने केली से कही वो केली से ये भी कहता है उसने अपनी डॉटर का नाम चेंज किया है पहले उसने कुछ और बता है था और बाद में कुछ और बता है केली कहती कि तुम बहुत जादा सोच रहे हो वो चाहती थी कि माइकल कोई भी ट्रबल क्रेट ना गरे ताकि वो उसके पास से रह सके डेविड आगर कहता है कि थोड़े टाइम के लिए में ज़रा बहार जा रहा हो डेविड के जाने के बाद माइकल डारेकल उसके रूम में आ गया केली उसे मना कर रही थी पर माइकल को डेविड के बारे में और भी इन्फोर्मेशन चाहिए थी थोड़ी दर में अचानक से डेविड फिर से वापस आ जाता है केली और माइकल घर में छुपका है डेविड नोंने आसपास जुनने की बहुत ही कोशिश किये पर बहुत चाला किसे ये फिर स्विंग पूल के पास आ गये डेविड समझ गया था कि पहले दोनों घर में ही थे माइकल को भी लगता है ये शाहिद वो ऐसे ही डेविड पर शक कर रहा है डेविड माइकल के पास आया उसे गता है शाहिद हम दोनों में दूरी आ रही है अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं तुम्हें फिर से मिलिटरी स्कूल में भेज़ दूँगा माइकल फिर से डेविड पर शक करने लग गया वो राद में लापटाप पर पुलीस की वेबसाइट चेक करता है उसमें उसने डेविड की स्केज देखिए सर्च हिस्ट्री में अल्री डेविड ने इस साइट को चेक करकर रगा था तो ये भी बात बहुत ही सस्पिजियस थी अगली दिन डेविड का स्केज माइकल ने केली को दिखाया केली गहती के स्केज किसी से भी मिल सकता है तुम्हें इतने जादा इस पर सोचना नहीं चाहिए आजकल माइकल का केली बर जादा ध्यान नहीं था ये बात केली को अच्छी नहीं लगती और गुस्से में वहाँ से ओ जा रही थी डेविड ये देखकर केली से एता है शायद तुम दोनों का जगड़ा हुआ है तुम भी अब इस फैमिली का पार्ट हो तुम्हें हम सब का ख्याल रखना चाहिए डेविड गेली को अलग नजरों से देख रहा था उसे अंकमफ़टेबल लगा और वहाँ से चली जाती है बहुत दिनों से माइकल की अपनी फादर से पात नहीं हुई थी तो कॉल लगाता है बेस्मेंट में उसके फादर का मुबाईल बजने लग गया डेविड डर जाता है इसको जल्दी से कट नहीं कर पाता माइकल ने अपने रूम से बेस्मेंट से आवाजारी ये नोटिस किया वो नीचे बोचता है तो डेविड हॉल में था उसे लगा कि शायद डेविड का मुबाईल बजरा होगा पर वे भी वे बेस्मेंट में जाकर देखना चाता था उसने बेस्मेंट का डोर उपन करने की कोशिश की पर वो लॉक्ट था डेविड ने कहा कि इसकी चावी गुम हो गई है इस बात से माइकल का डेविड पर और वी ज़्यादा शक चला गया सुजैन और डेविड जब एक साथ है तो डेविड की फोटो निकालता है रात में सुजैन कुछ घंडों के लिए ज़रा बाहर के माइकल जब शावर ले रहा था तो डेविड ने उसके मोबाइल से उसकी इमेज डिलीट कर दी माइकल ने डेविड को उसके रूम से बाहर आते हुए देख लिया था ये सब आकर माइकल केली से कहता है वो छुपके से जाकर बेस्मेंट देखना चाता था रात में डेविड सुजैन की इमेल चेक करता है इसमें जैके ने लिखा है मुझे डेविड ज़रा अजीब लगता है मैंने एक प्राइविड इन्वेस्टिगेडर को हायर रिख किया है वो डेविड के बारे में हमें और भी इन्वार्मेशन देगा ये इमेल डेविड ने डिलीट कर दिया जैके को अपने घर के बाहर कोज आवाज आई सुविंग पूल में उसके एक चदरी पड़ी हुई थी उसे हो निकाल रही थी तब ही डेविड पीछे से आता है पानी में डुबा कर उसनों से मार दिया थोड़ी दिर में सुजयन घर पर वापस आई उसका थोड़ा सर दुक रहा था तो डेविड कहता है कि गोली ले लो एक्च्वल में गोली नीन की थी तो सुजयन शांती से सो जाती है माइकल और केली घर पर आया माइकल गहता है कि तुम नज़र रखना उपर अगर कोई लाइट विगरा स्टार्ट हुआ तो मुझे बता देना पर बाहर निकलाऊंगा बेस्मेंट में उसने डेविड का लॉक किया हो नोटिस करता है उसने देखा तो डायर्कल उसके फादर की बॉड़ी उसमें थी वो बहुत ही ज़ादा डर गया तब ही केली बेस्मेंट के उपर से उसे आवाज लगा रही थी डेविड है नोटिस करता है और केली को मार कर बेहोश कर देता है माइकल ने बाहर निकलने की कोशिश किये पर डेविड ने सारे डोर्स को सील कर दिया डेविड के लिए को घसीटे घसीटे घर में लेकर आया सब कुछ आवाज सुनकर सुजैन के नीन खुलके वो बुछती के सब चल क्या रहा है डेविड कहता है मुझे लगा था कि फैमिली मेरे लिए परफेक्ट है पस सब कुछ गड़बड होके तुम्हारा बेटा मुझे पर शक करने लग गया अब मुझे तुम सब को मारना पड़ेगा वो सुजैन के पीछे उसे मारने के लिए भागा माइकल बहुत ट्राइ करता है और फाइनल योग बेसमेंट से बाहर निकला सुजैन भाग कर बातरू में चीप गई थी डेविड इसका दर्वाजा तोड़ देता है दर्वाजा तोड़ते हुए उसका सीशा नीचे गिर गया था सुजैन न उठा कर डारेगली डेविड की न एटिक की वूड को मोल लगा हुआ था सुजैन और के ली इससे नीचे गिर जाते है डेविड नीचे जाकर उसे मार देता तो भी माइकल फिर से उपर उटकर उसे जोर से बाहर पटकता है वो देखता है कि क्या डेविड नीचे गिरा हुआ है पर डेविड नीचे नहीं थ वो माइकल को पगड़ लेता है और अपने खुद के साथ माइकल को भी उसने नीचे किरा दिया यह दोनों बहुत ही इंजोड हो गए थे यहाँ पर पुलिस आये और माइकल को हम डारेक्ली हस्पिटल में देखते हैं वो बुछता है कि मैं कहा हूँ सुजैन ने कहा कि एक मन स पुलिस यह मिल रहा है इतना सब कुछ करने के बाद भी हो भाग गया था यही पर एंड हो जाती है यह मूवी इसी टाइप के एक सेरियल किलर सी इंस्पार थी जिसका नाम था जॉन लिस्ट जॉन लिस्ट ने विए बहुत सारे लोगों को मारने के बाद एक स्टेवल को अंदर ने मत भुलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया एक सेरियल किलर अलग अलग फैमिली की मदर के साथ अफेर करकर उन्हें टार्गेट करता है इसे एक फैमिली को उसने टार्गेट क पर हमारे मेन क्यारेक्टर को उस पर शक चला जाता है अब आगे क्या होगा कि हम आज के हमारे मुवी दे स्टेफ फादर 2009 की एक थ्रीलर हॉलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब एक सिरियल किलर है इस फैमिली की मदर के साथ उसने शादी की थी और अब बहुत दिनों बाद उन्हें मार कर वो चला किया पुलीस इन्वेस्टेशन की जाती है पुलीस आमें पता चलता है कि डेविड ने बहुत बार किया हुआ है उनके पास डेविड की कोई भी आइडे वीडे देखकर कहता है कि तुम्हें अपनी मदर के सुननी चाहिए अगर तुम लाइफ में लड़कियों की सुनोगे तो लाइफ में तुम्हारा बहुत बेनिफिट होगा डेविड के बाद सुजैन को बहुत ही अच्छी लगी वो डेविड की रिंग देखकर उसे कहती है इसके बाद सिक्स मन्स गुजर गए थे और सिक्स मन्स में डेविड और सुजैन एक दूसरे के करीब आ गए अब इन्होंने शादी करने का भी डिसाइड कर लिया था सुजैन के दो छोटे बच्चे और एक बड़ा बेटा माइकल है माइकल अपने स्कूल में बहुत ही जादा ट्रबल क्रेट करता था तो उस वज़े से उसे मिल्टरी स्कूल में भीज दिया था अब वो अपनी हॉलिडेस के लिए वापस आया माइकल की बच्पन की गल्फरेंड थी जिसका नाम था केली उसे देखकर बहुत ही खुश थी माइकल ने उसे बुचा कि डेविड कैसा है वो अब तक डेविड से मिला नहीं था केली ने कहा कि वो ठीक टा किया माइकल के बैक यार्ड में आने के बाद उसके लिए एक बड़ी सी पार्टी उसकी मदर ने रखी हुई थी वो अपनी मदर से थोड़ा सा नाराज है क्योंकि मदर बहुत ही जल्दी मूँआन करके माइकल डेविड से भी मिलता है पर जादा उससे कुछ भी बात नहीं करता है सुजैन अपनी शादी को लेकर बहुत कुछ दिया वो अपने फ्रेंड से बुछती है क्या मैं जल्बाजी तो नहीं कर रही उसने फिर सब्जेक चेंज करकर का कि फैमिली मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है मैं नहीं चाहता कि हम कभी भी एक दुसरे से दूर जाए वो माइकल के साथ अच्छी रिलेशन्शिप चाहता है उसने माइकल से कहा तुम भी फैमिली के लिए जरा एफ़र्स लेना और मैं तुम्हें मिलिटरि स्कूल फिर से नहीं भेजूंगा रात में सुजान माइकल से मिलने के लिए उसे कहती है कि डेविड ससुष में बहुत ही अच्छा है माइकल कहता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी गडबड नहीं करूँगा ये सब वो अपनी मदर पर गुसा होकर ही कह रहा था डेविड ने सुजैन को समझाया कि मैं उसे और एक चांस देना चाहिए अगली दिन डेविड फिर माइकल की स्कूल में जाता है माइकल ने पहले वहाँ पर जगड़े किये थे इस वज़े सो बैंड था पर डेविड ने उसके टीचर से बात करकर उसे फिर से उसमें एडमिशन दे दिया माइकल को एबात बहुत ही अच्छी लगी केली भी इसके लिए एकसाटेर थी कि माइकल उसके साथ रहेगा एक दिन डिनर से पहले शॉन वीडियो गेम्स खेल रहा था उसकी मदर ने कहा कि आवाज ज़रा कम करो पर शॉन माना नहीं गुसे में डेविड उसके पाज जाता है उसका गला दबा कर उसने उससे रिमोट छीन लिया उसे वह इस कम रखने के उसने वार्निंग दी माइकल और के लिए स्विमिंग पूल में एक साथ है एक दूसरे को किस कर रहे थे इस सब डेविड ने देखा और सुजन से बात करता है कहता है कि इस सब इनका करना ठीक है ये एज इन सब के लिए सही नहीं होती इस सब बात करते हैं इस सब बात करते हैं कोई भी नहीं था गर में आने के बात उसकी बिली चिलाने लग गई थी उससे देखने के लिए गई तो उसके पीछे माइकल था माइकल उसे बेस्मेंट के स्टेज से नीचे गिरा कर मार डालता है एक दिन माइकल और केली रूम में थे डिनर के बगद डेविड और सुजान माइकल से गए थे तो में केली की इतनी ज़ादा पास नहीं जाना चाहिए लोग उसके बारे में गलत समझेंगे माइकल डेविड से गए ता है तुमें भी मेरी मदर के साथ नहीं रहना चाहिए था इनकी आगे बाद फाती तो ये माइकल के फादर बहुत ही गुसा होकर घर में आये वो डेविड को धमगाते हैं कभी भी मेरे बेटे को हाथ मत लगाना डेविड ने शौन को प्रिवरसली हर्ट किया था इस वज़े से माइकल के फादर बहुत ज़्यादा घुसा थे वो बारने वाले थे पर माइकल उन्हें रोक लेता है बाहराने के बाद माइकल के फादर ने उसे पूचा तुम उसे बात क्यों नहीं करें मैं तुम्हारे साथ भी टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ सुजयन की एक फ्रेंड जिसका नामे जैकी उसके साथ रियल इस्टेट के आफिस में काम कर रहा था जैकी ने उसे का तुम्हें सैलरी देने के लिए हमें तुम्हारी आइडेंटिफिकेशन लगेगी इस सब कुछ तुम सब्मीट कर देना डेविड एचीज कभी भी नहीं कर सकता क्योंकि पुलिस को उसके बारे में पता चल जाएगा वो डिनर के वक्त सुजयन से बात करता है क्यों जौब में नहीं करना चाता वो इसके लिए कोई भी रीजन नहीं दे रहा था सुजयन उसे बार-बार पूछ रही थी पर डेविड फिर गुस्सा आओकर वहाँ से चला जाता है एक दिन सुजयन ज़रा बाहर गई थी तो यह माइकल के फादर उससे मिलने के लिए घर पर आए उस तरह जो भी हुआ था इसलिए उन्होंने डेविड से माफी मांगी फादर डेविड से गयत है मैंने तुमारे बारे में इनफोर्मेशन निकलवाई तुम जी स्कूल में जाते थे वहाँ पर तुमारे नाम का कोई भी नहीं था यह सब सुनने के बाद डेविड डारेकली उन पर हमला कर देता है उन्हें मार कर डेविड ने उसे बेस्मेंट में छिपा दिया सुजन ने डेविड को कॉल लगया और कहा कि माइकल के फादर मिलने के लिए आने वाले है डेविड ने कहा कि वो आये ही नहीं माइकल फादर को कॉल करने की कुशिश करता है पर डेविड ने जल्दी से मोबाइल ले लिया और उसे साइलन कर देता है सुजन आज राद अपने फ्रेंज के साथ थी जाके कहती है मैंने डेविड से आइडेंटिफेशन मांगे उसके बाद वो कायफ हो गया उसे बात बहुत यजीब लगती है सुजन से उसने पुछा तुम उसके बारे में जानती क्या हो सुजन कहती कि मैं आज कल बहुत ही खुश हूँ वो डेविड पर डाउट कर करें सारी चीज़े खोना नहीं चाहती उसने फ्रेंज से का कि मेरी खुशी में ही तुम सब लोग खुश रहो जैकी अब तक इस बात को जाने देने के लिए रेडिय नहीं थी वो और भी इन्वेस्टिकेशन करने का डिसाइड करती है आज माइकल और सुजन को लगता है कि माइकल के फादर आये ही नहीं सुजन ने आकर माइकल से बात कि कहा कि तुम्हारे फादर हमेशा ऐसे ही करते है पर डेविड ऐसा नहीं है वो इस फैमिली को फिर से एक दिखना चाहता है तुम्हें भी इसके लिए एफर्स करने चाहिए माइकल कहता है कि मैं समझ सकता हूँ डेविड ने माइकल के फादर के फोन से उसे मैसेज कर दिया था कि वो बीजी है और आज आ नहीं सकते है थोड़े दिनों में पुलिस को पता चल गया कि नेवर की डेथ हो गई है वोने लगा था कि स्टेर से नीचे गिर कर उनकी डेथ हो गई इसके बारे में डेविड जब किसे से बात कर रहा था तो माइकल ने सुन लिया माइकल रियलाइस करता है कि डेविड को सिर्फ पता चला कि उसकी नेवर की डेथ हुई है पर यह नहीं पता चला था इस टेर से नीचे गिर कर हुई ये बात उसे कैसे पता थी वो उस पर शक करने लगता है इस सारी बात उसने केली से कही वो केली से ये भी कहता है उसने अपनी डॉर्टर का नाम चेंज किया है पहले उसने कुछ और बता है था और बाद में कुछ और बता है केली कहती कि तुम बहुत जादा सोच रहे हो वो चाहती थी कि माइकल कोई भी ट्रबल क्रेट ना गरे ताकि वो उसके पास से रह सके डेविड आगर कहता है कि थोड़े टाइम के लिए में जरा बाहर जा रहा हो डेविड के जाने के बाद माइकल डारेकल उसके रूम में आ गया केली उसे मना कर ही थी पर माइकल को डेविड के बारे में और भी इनफोर्मेशन चाहिए थी थोड़ी दः में अजनक से डेविड फिर से वापस आ जाता है केली और माइकल घर में छुप गए डेविड नोंने आसपास जुणने की बहुत ही कोशिश किये और बहुत चाला किसे ये फिर स्विंग पूल के पास आ गये डेविड समझ गया था कि पहले दोनों घर में ही थे माइकल को भी लगता है कि शाहिद वो ऐसे ही डेविड पर शक कर रहा है डेविड माइकल के पास आया उसे गयता है शाहिद हम दोनों में दूरी आ रही है अगर ऐसा ही जलता रहा तो मैं तुम्हें फिर से मिलिटर स्कूल में भेज़ दूँगा माइकल फिर से डेविड पर शक करने लग गया वो राद में लापटाप पर पुलीस की वेबसाइट चेक करता है उसमें उसने डेविड की स्केज देखिए सर्च हिस्ट्री में अल्डेडी डेविड ने इस साइट को चेक करकर रगा था तो ये भी बात बहुत ही सस्पिजियस थी अगली दिन डेविड का स्केज माइकल ने केली को दिखाया केली कहती के स्केज किसी से भी मिल सकता है तुम्हें इतने अज़ादा इस पर सोचना नहीं चाहिए आजकल माइकल का केली पर ज़ादा ध्यान नहीं था ये बात केली को अच्छी नहीं लगती और गुस्य में वहाँ से ओचा रही थी डेविड ये देखकर केली से हैता है शायद तुम दोनों का जगड़ा हुआ है तुम भी अब इस फैमिली का पार्ट हो तुमें हम सब का ख्याल रखना चाहिए डेविड गेली को अलग नज़रों से देख रहा था उसे अंकमफ़टेबल लगा और वहाँ से चली जाती है बहुत दिनों से माइकल की अपनी फादर से पात नहीं हुई थी तो कॉल लगाता है बेस्मेंट में उसके फादर का मुबाइल बजने लग गया डेविड डर जाता है इसको जल्दी से कट नहीं कर पाता माइकल ने अपने रूम से बेस्मेंट से आवाजारी ये नोटिस किया वो नीचे बोचता है तो डेविड हॉल में था उसे लगा कि शायद डेविड का मुबाइल बजरा होगा पर फिब्यू बेस्मेंट में जाकर देखना चाता था उसने बेस्मेंट का डोर उपन करने की कोशिश की पर वो लॉक्ट था डेविड ने कहा कि इसकी चावी गुम हो गई है इस बात से माइकल का डेविड पर और भी ज़्यादा शक चला गया सुजैन और डेविड जब एक साथ है तो डेविड की फोटो निकालता है रात में सुजैन कुछ घंडो के लिए ज़रा बाहर के माइकल जब शावर ले रहा था तो डेविड ने उसके मोबाइल से उसकी इमेज डिलीट कर दिये माइकल ने डेविड को उसके रूम से बाहर आते होए देख लिया था यह सब आकर माइकल केली से कहता है वो छुपके से जाकर बेस्मेंट देखना चाता था रात में डेविड सुजैन की इमेल चेक करता है इसमें जैके ने लिखा है मुझे डेविड ज़रा अजीब लगता है मैंने एक प्राइविड इन्वेस्टिकेटर को हायर रिख किया है वो डेविड के बारे में हमें और भी इन्वार्मेशन देगा ये इमेल डेविड ने डिलीट कर दिया जैके को अपने घर के बाहर को ज़ आवाज आई सुविंग पूल में उसके एक छटरी पड़ी हुए थी उसे वो निकाल रही थी तब ही डेविड पीछे से आता है पानी में डुबा कर उसनों से मार दिया थोड़ी दिर में सुजयन घर पर वापस आई उसका थोड़ा सरदुकरा था तो डेविड कहता है कि गोली ले लो एक्च्वल में गोली नीन की थी तो सुजयन शांती से सो जाती है माइकल और केली घर पर आया माइकल कहता है कि तुम नज़र रखना उपर अगर कोई लाइट विगरा स्टार्ट हुआ तो मुझे बता देना पर बाहर निकलाओंगा बेस्मेंट में उसने डेविड का लॉक किया उसनों से अपने फादर की बैग मिली फादर का फोन भी पड़ा हुआ था डेविड के अचानक से नीन खुल जाती है वो नीचे चेक करने के लाए ये लाइट देखकर केली माइकल को कॉल करने वाली थी पर उसकी बैटरी खतम हो जाती है माइकल बैस्मेंट में फ्रीजर को नोटिस करता है उसने देखा तो डायर्गल उसके फादर की बाड़ी उसमें थी वो बहुत ज़्यादा डर गया तब ही केली बैस्मेंट के उपर से उसे आवाज लगा रही थी डेविड नोटिस करता है और केली को मार कर बेहोश कर देता है माइकल ने बहार निकलने की कोशिश किये पर डेविड ने सारे डोर्स को सील कर दिया डेविड केली को घसीटते घसीटते घर में लेकर आया सब कुछ आवास सुनकर सुजैन की नीन खुलके वो पुछती के सब चल क्या रहा है डेविड कहता है मुझे लगा था कि फैमिली मेरे लिए परफेक्ट है पस सब कुछ गडबड होके तुमारा बेटा मुझे पर शक करने लग गया अब मुझे तुम सब को मारना पड़ेगा वो सुजैन के पीछे उसे मारने के लिए भागा माइकल बहुत ट्राइगरता है और फाइनल यो बेस्मेंट से बाहर निकला सुजैन भाग कर बातरू में चीप कई थी डेविड इसका दर्वाजा तोड़ देता है दर्वाजा तोड़ते हुए उसका सीशा नीचे गिर गया था सुजैन ने उठा कर डारेक्ली डेविड के नेक में डाल देती है वो ही पर बाट टब में नीचे गिर गया वो नीचे आती है और सब एक दुसरे को गले लगाते है तभी डेविड फिर से उनके पास आ गया वोने मारने वाला था पर जल्दी से स्टेर्स लेकर एटिक में आके इस स्टेर्स को माइकल बन कर रहा था पर डेविड इसे रोक लेता है वो भी उनकी पीछे-पीछे उपर आ गया डेविड और माइकल की fight होती है attic की wood को mole लगा हुआ था Suzanne और Kelly इससे नीचे गिर जाते है डेविड नीचे जाकर उसे मार देता तो भी माइकल फिर से उपर उटकर उसे जोर से बाहर पटकता है वो देखता है कि क्या डेविड नीचे गिरा हुआ है पर डेविड नीचे नीचे नहीं था वो माइकल को पगड़ लेता है अपने खुद के साथ माइकल को भी उसने नीचे गिरा दिया यह दोनों बहुत ही injured हो गए थे यहाँ पर पुलिस आया और माइकल को हम directly हो हस्पिटल में देखते है वो उसना है कि मैं कहा हूँ सुजैन ने कहा कि एक मन से तुम कोमा में थे उसने बुझा कि डेविड का क्या हुआ सुजैन कहती है कि पुलिस के आने से पहले वहाँ से भाग गया था अब इसके बाद एक नए हुलिय में हम डेविल को फिर से सूपर शॉप में देखते हैं जिस तरीके से हो सुजयान से मिला था उसी तरीके से किसी और लड़की से हो मिल रहा है इतना सब कुछ करने के बाद भी हो भाग गया था यही पर एंड हो जाती है यह मूवी इसी टाइब के एक सिरियल किलर से इंस्पार थी जिसका नाम था जॉनलिस्ट जॉनलिस्ट ने भी बहुत सारे लोगों को मारने के बाद एक स्टेबल लाइफ हो जी रहा था पर बाद में पुलिस ने उसे पकड़ लिया इसे के साथ आज का वीडियो हम घतम करते हैं अगर आपको एक्स्पेशन अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा यह बहुत सारी मूवी इस लेकर आत रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखें प्लीज बहुत सारी मूवी इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे प्लीज बहुत सारी मूवी इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे प्लीज बहुत सारी मूवी इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे भीजे बहुत सारी मूवी इस चानल को सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दीजे